नमस्कार दोस्तों जीवन बतल देने वाले सत्यवचन दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो मेरा मनोबल बढ़ाने के लिए एक लाइक जरूर करते ना नमबर एक बाजार से गुजरते वक्त जेव में पैसे होते हुई भी अपनी ख्वाहिस ना पूरी करने वाला वो कोई कंजूस नहीं होता साहब, वो एक पिता होता है अब वक्त बदल गया है, बेटिया नहीं, बेरोज़कार बेटे मावाब के कंधों पर बोज़ है इसलिए अपने आपको आत्मिर्भर बनाने के लिए सही दिशामय प्रियास चरूर करें पिता रोटी है, पिता कपड़ा है, पिता मकान है, पिता नन्ने से परिंदे का आसमान है पिता है तो बच्चों के सारे सपने सपने है, पिता है तो बाजार के सारे खिलोने अपने है ससुराल से ठुकराई गई बेटी माता पिता के लिए जीवन का सबसे बड़ा दर्द होती है पुरानी कहवत है जिसकी बेटी दुखी उसका जीवन दुखी संतोज है तो चार रोटी और दो कपड़ों में भी आनंद है लालच है तो चार गाड़ी और दो बंगलों में भी मन परेशान है चोरासी लाग हियोनियों में केवल मानव ही ऐसा प्राणी है जो धन कमाता है कोई अन्य जीव भूख से नहीं मरा और इंसान का पेट कभी नहीं भरा क्योंकि इंसान पापी है पिता वह चीज है जो पाई पाई बचा कर जीवन भर की कमाई और अपनी बेटी देने के बाद विदाई के समय हाद चोड़ कर दामाज से कहता है मुझ पर एक एहसान कर देना बेटा अगर मेरी बेटी तुम्हें पसंद ना आए या मुझसे कोई कमी रह गई हो इन चीजें हमेशा गुप्त रखिए अपनी आए अपना अपमान और अगला कदम एक सीधा रास्ता इंसान को कभी भी अच्छा ड्राइवर नहीं बना सकता इसलिए जीवन में सफल बनने के लिए ठोकरें बहुत जरूरी है किसी के लिए हर समय मौजूद रहना और एक ही जगह पर हर रोज जाने से आप अपनी एहमियत खो देती है वीडियो पसंद आई हो